अब शुरू करते हैं देखे पहले कोशिए है the right part of human heart आने की हमारे हेर्दय का दाया part कौन सा ब्लड and right part करता है de oxygenated blood आने की unpure blood और left part जो है वो करता है pure blood आने की oxygenated blood अगला कुश्चन है दे ब्रेकड़न आफ पेरवेट टो गीव करवन डर्ग्षाट वाटर एंड इनर्जी इनर्जी तो उसका एंसर होगा कहां भी ब्रेकड़न होता है यह सब यह सब होता है मारा इनर्जी हाउस अन्हें की मैट्रो कॉंड्रिया में अगला कुश्चन देखते हैं दर्येरिंग औफ सिल्क वर्ब को कहते हैं सेरी कल्चर अगला कोशन है इन्शुलिन कहां से निकलता है यह हमारे पेंट्रियास के बीटा से निकलता है अगला कुश्चन है How much percentage of energy can be transferred from one traffic level to another traffic level जाने कि ये 10% log की बारे मात कर रहा है जो food web की बात करते हैं उसमें मात 10% energy one level से other level में pass out होता है इसका answer होगा 10 अगला कुश्चन है The fertilization The fertilization of human body takes place in तो वह fertilization होता है आपका यहाँ पे ओवी डेक्ट में या फिर फिलेप एंट्योड में A fertilization of yield develops into what? In an angiosperm Angiosperm प्लाटन लग्या होता है जिसका seed covered होता है और एक gymnosperm होता है जिसका seed होता है uncovered होता है, naked होता है तो इसमें answer होगा seed Question है Which of the following endocrine grain is present in human female only but not in male Cancer होगा? जी Ovary Cancer होगा? Ovary अगला question है The female reproductive organ in the flowering plant is called क्या होगा? जी होगा carpeel जी होगा female का और stemmen होता है male का अगला question है The human in a human kidney The number of filtration units जी हम filtration unit को कहा जाता है तो कते है nephrons Kidney के filtration unit को कते है nephron The transport of soluble products of photosynthesis is called translocation and it occurs in the part of vascular TC which is called यानि कि ये transfer of raw materials की बात कर रहा है तो ये होगा xylem में लेकिन phloem में वो prepared जो food बन जाता है photosynthesis है वो इसमें होता है अगला question है The junction between two neurons is called जी हमरे neurons होता है उसका दो junction आनि एक neuron और दूसरे neuron जहाँ पर meet करते हैं उसको करते हैं synapse देखे Which of the following is not a mosquito born disease तो देखे डेंग्यू चिकनगुनिया और जीका वारस ये सब एडीस से होता है ठीक है मलेरिया आपको पता है female endophilis से होता है फालेरिया आपको होता है बुचरिया bankruptis है लेकिन sleeping sickness जो होता है एक fly से होता है जिसका नाम है sea fly जीके पाए fly पाए अगला कोशान है वीच अब दा फॉलाइंग हेल्ट्स इन दा फॉर्मेशन अफ कोलाजन जिया तो कोलाजन का क्या काम रहता है जो हमारे घाव होते हैं उसको भरने क्या काम करता है कोलाजन और यह बनता है आपको विटामीन सी से अगला कोशन है तो कमपार्ड उस्दीन दर एंटी मेलियर ड्रॉग वहता है की कोना या फिर क्लोरो क्यूर्विन अगला कोशन है देंजायम पेप्सीं इस इनक्टिव इंस्तो मेक विदाउड था प्रिजेंस आफ अनिकी पेप्सीन को एक्किवेट करने के लिए कौन साय थो चाहिए तो वो होता है HCL लेकि अगला कॉश्चन है milk sugar is also called milk sugar को करते है lactose यह सुख्रोज किसे करते है sugar cane को ठीक है यह fructose क्या होता है fruit से बनता है और सबसे ज्यादा मीठा जिसको कहते है वह यह होता है सब्यादा मीठा फ्रक्टोज मोस्ट अप्टेंड नैट्रोजन फॉम इन फॉइल इन फॉर्म फॉर्म यह नैट्रेट को फॉर्म में अप्टेंड करते हैं अन्ने कि अनो थ्री गॉल्णा है एधिख्ते फ्रेंट्रोड से माविप्रांस फॉर्म फेर सब्ता से ड्रेया फॉर्म फैर्म मेर्ड़र उसका खाते इंद्धार यॉं प है मिंत्रोग्रिय्व Rudolph ब्नृउट्णे करते हैं तो आपको लाल रंका होता है या आपको लाल-लाल टमाटर में होता है अगले बोज़ाने अमिनो एशीट्स अब दा प्रोड़क्ट आफ वीच तो देखें यह अधिक्टे के लिए ट्री का यह एक A B All amino acids are protein but all proteins are not amino acids the pH level of human blood यह होता है 7.4 अगला question है यह वीचीजीवचीन इस रिलेक्टेड टू तो आपको सबको पता है वीचीजीवचीन टीबी से रिलेक्टेड देखें देखें देडिवल पाउट आप पोटाइटो जिए पोटाइटो कम लोगों सा पाट काते हैं तो होगा स्टेम रूट नहीं होगा रूट होगा यह अपको गाजर हो गया मूली हो गया उसलों कम रूट खाते हैं देखें यहां पर कुश्चन है अगर यह पूलेगा या युनिवर्सल डोनर के बादे पूछ रहा है विच इस व्यविश्च पूलेंग कि इस इन उन अगर बोलेगा युनिवर्सल एसेप्टर तो यह भी पॉजिटिव ठीक है अगला कुछन है which of the following glands cigarette tears आपके आशु जो है वह कहां से निकलते हैं तो आपके निकलते हैं लेक्रामर ग्लांड से अगला कुछन है the largest organ of human body देखिए यहां पर organ बोल रहा है तो एंसर होगा स्कीन लार्जेस्ट अगर gland बोलता तो यह होता अगला कुछन है इंडियास फर्स्ट ट्रांस्जेनी क्रॉप वह कौन सा होगा तो वह होगा बीटी कॉटन जियां अगला कुछन है विच्टा फॉल्म ग्लांड कंट्रोल्स ब्लड प्रेसर बीपी जियां तो इसका एंसर होग का ए इडेलल ग्लेंड इसको ट्रिपल अफ ग्लेंड भी खाते हैं फियर अपर ंप कहने क्या इन क्लोग यह स्मॉलेट रहा है कि देखें, who invented the x-ray? जीया, तो x-ray को invent किया है, रोजन टेन ने, और अगर बोलेगा, radio activity को किसे हैं इन्मेट किया है, तो वोगा henry buckrail ने, और matter of curiosity आपको पाता है, पॉलोनियम और रेडियम को, और ग्राहम बेन, टेलिफॉन, अंगला question है, who discovered the circulation of blood in human body, यानि कि father of human blood circulation, ज्यों कहते हैं, वो है, विलियम हावे, विलियूस प्रोड्यूस, तो बाइलियूस आपको प्रोड्यूस होता है, लिवर में, और यह का काम करता है, फैट्स का emulsification करता है, यानि कि इसको फैट्स को तोड़ता है, और आज का अंतिम question है, which of the following types of organism do mushrooms bloom, यानि कि हम लोग जो mushroom खाते हैं, तो कौन सा क्लास का है, काई algae है, fons है, fungi है, तो जी हाँ, वो है, fungi,